बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, तो इसलिए आप वीडियो को लाइक किया करो। नहीं करते हो भाई ना तो मन नहीं करता है, हम डीमोटिवेट हो जाता हूँ जब आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो और भाई वीडियो को ज़्यादा देर तक नहीं देखते हो। तो
So hey guys, M T B rider Akshat back in the brand new video. आज का वीडियो भाई बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है भाई। आज के वीडियो भाई आप टाइटल देख के आए तो भाई पहले आप सोचो कि कमेंट कर लो कि भाई मेरे को आता है सब कुछ करने। तो भाई सुनो, अगर आप कोई भी बाइसाइकिल क्लीन करते हो तो आप हमेशा सर्विसिंग के लिए तो देते नहीं हो, क्लीनिंग के लिए आप घर ही पे करते हो। लेकिन अगर आप एक साइकिलिस्ट हो, आपको पता है कि भाई साइकिल की स्मूथनेस क्या होती है, तो भाई आप जानते होगे तब तो बहुत अच्छा है, नहीं जानते हो भाई तो फालतू में कमेंट मत करना। तो भाई सुनो, अगर आप गलती से भी अपने बाइसाइकिल के हब्स पे सोपी वाटर डाल देते हो तो भाई उससे आपका साइकिल का स्मूथनेस चला जाता है। आप लोग को नहीं पता होगा जिन जिनको भाई समझ लो जान लो, ये वाला वीडियो पहले देख लेना, क्योंकि इस वीडियो के बाद भाई अगर आप वॉश करते हो तो आपकी साइकिल की स्मूथनेस नहीं जाएगी। एंड बाय the time भाई वो आप लोग साइकिल को ब्लेम करने लगते हो भाई ये बाइसाइकिल ख़राब थी, बाइसाइकिल ख़राब थी। तो आज की वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, आज की वीडियो में हम लोग फोम वॉश बनाएंगे। बहुत सारे लोग भाई जानते होंगे इससे कैसे फोम वॉश बनता है, मेरी पुरानी वाली वीडियो भी मैंने एक बनाई हुई है, तो उसमें आप जाके देख सकते हो। तो इससे हम लोग बनाएंगे और भाई मैंने भी इससे यूट्यूब से देख के सीखा है इसे कैसे बनाते हैं। तो भाई कोई भी बोलना मत कि भाई तुमने यहाँ से वीडियो देखा वहाँ से वीडियो देखा, भाई सब कुछ सीखेंगे तो बनाता है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं and let's begin with the cleaning of my fat bike. चलिए मैं आपको बताता हूँ हम लोग को वीडियो बनाने के लिए क्या क्या चीज़ की ज़रूरत है। पहले हम लोग को चाहिए एक, ली, एक लीटर की बॉटल। एंड डिस्क्लेमर पहले मैं दे देता हूँ भाई कि ये थम्सअप वाली बॉटल कोई भी स्पॉन्सर की हुई नहीं है, ये मैंने ऐसी ख़रीद के आई थी, यहीं पड़ी हुई थी, मैं लगा दे रहा हूँ यहीं। तो ये एक थम्सअप की बॉटल चाहिए, उसके बाद एक क्लिनिक प्लस की शैम्पू चाहिए, the legendary shampoo. और उसके बाद हम लोग को चाहिए एक स्कॉच ब्राइट का छोटा सा टुकड़ा या फिर जो स्क्रबर आता है जिससे हम लोग बर्तन साफ़ करते हैं। और उसके बाद हम लोग को चाहिए एक नीडल, नीला आप देख सकते हो नीडल हो गया। और the main and the मतलब कि इसके बिना भाई आप कोई चीज़ खरीदना मत, पहले आप यहीं ख़रीद लेना। ये आपको फिफ्टी रुपीज़ का मिलेगा। ये आ, होता है ना पेस्टिसाइड्स, जब मच्छर बहुत लगते हैं, मॉस्किटोज़ बहुत ज़्यादा आते हैं, तब हम लोग इसका यूज़ करते हैं, इसके अंदर केमिकल डाल के। तो हम लोग इसी का सेम यूज़ करने वाले हैं। एंड होली के टाइम भाई ये मिल जाता है काफ़ी चीप प्राइस में। तो हम लोग को करना क्या है, ये हम लोग को इसमें पाइप मिलता है, तो पाइप में हम लोग को इतना ऊपर पे, सबसे ऊपर इतना से छोड़ के इतना ऊपर पे एक छेद कर देना। तो मैं पहले कर देता हूँ इसे। पाइप में एयर प्रेशर को वाटर के साथ मिक्स करने में हेल्प करेगा। और भाई कमेंट करके बताना मैं ये वीडियो किसका देख के बना रहा हूँ। तो अब हमें क्या करना है भाई, हम लोग को इसमें शैम्पू पहले भर देना है। तो मैं शैम्पू इसमें डाल देता हूँ। तो इसमें आप देख सकते हो मैंने पहले फिल कर दिया है। और ये वाला अब हम लोग साइड रखते हैं। अब हम लोग को एक मॉडिफिकेशन करना है इसमें, जो कि इसका आगे वाला नीडल है उसे हम लोग को कुछ इस टाइप से खोल देना है। तो आगे वाली है, आगे वाली की एकदम यहाँ पे हम लोग को स्कॉच ब्राइट डाल देनी है। तो छोटे छोटे पीसेस कर देते पहले इसके। ये मैंने पीसेस कर दिए इसके, ऑलमोस्ट छोटे छोटे पीसेस करने हैं so that water can easily pass through it.
तो ये मैंने डाल दिया और ये भी है थोड़ा सा, एंड यस ये भी कनेक्ट हो गया है। अब this is ready to use. अब हम लोग को इसमें पानी भरना है एंड उसके बाद पंप शुरू कर देना है।
तो गाइज़ अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारा फैट बाइक है जो कि काफ़ी ज़्यादा गंदा है। मैं आपको दिखाता हूँ। एक देखिए हम लोग का फॉर्क के ऊपर गंदा काफ़ी ज़्यादा है, फ्रेम भी आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ही डस्ट लगा हुआ है। यहाँ पे भी हम लोग का जो ये डिरेलर वाला पार्ट है वो भी काफ़ी ही ज़्यादा गंदा है। तो यही हम लोग करेंगे, अभी से हम लोग क्लीन करते हैं। और रिम भी देख लो भाई, रिम भी काफ़ी काफ़ी ज़्यादा गंदा है। और चलिए अब मैं आपको क्लीनिंग करने का प्रोसेस दिखाता हूँ। तो गाइस क्लीन करने के लिए हम लोग को क्या करना है, सिंपली जो पाइप होता है उसे हम लोग को लेना है एंड नॉर्मली भाई गिराना है। देखो भाई अगर आप ऐसे कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप एकदम फोकस करके हब के ऊपर कर रहे हो या फिर जहाँ पे बेरिंग है वहाँ पे कर रहे हो तो भाई हम लोग का हब के अंदर पानी जा सकता है और उससे थोड़ा सा जो ग्रीस है वो निकल सकता है और उसके बाद हम लोग की साइकिल की स्मूथनेस चली जाएगी। तो देखो मैंने ज़्यादा देर तक नहीं किया, थोड़ा देर किया और उसके बाद दोनों साइड करके मैंने वॉशिंग पे शुरू कर दिया। सो गाइस अब हम लोग ये जो इसके अंदर एयर पंप कर चुके हैं एंड अब आप देखो भाई कितना अच्छी तरीके से हम लोग का फोम निकल के, उतना भी ज़्यादा डेंस नहीं है क्योंकि भाई इसमें मैंने बहुत ज़्यादा पानी मिक्स कर दिया था, लेकिन भाई अच्छे से क्लीन कर देता है। तो इसी तरीके से भाई मैं हर जगह इसे कर देता हूँ, आप फास्ट फॉरवर्ड में देख लो। और भाई ये याद रखना कि हब्स के पास जो हब होते हैं उन लोग के मतलब जहाँ पे जहाँ पे बेरिंग है वहाँ पे ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना है। और अब आप देख लो।
Hola, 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 hola. You move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap poppin' pockets, swola, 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 swola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a trap poppin' pockets, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, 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 swola.
तो फिर भाई लोग आप देख ही रहे हो भाई कितना अच्छी तरीके से हमारा जो है क्लीन हो गया है डिरेलर का। भाई देखो पहले का फ़ोटो देखो, पहले का वीडियो देखे ही होगे, तो अब देखो भाई दोनों साइड काफ़ी अच्छी तरीके से क्लीन हो गया है। डिस्क पे हमने ज़्यादा पानी नहीं लगाया था। और यहाँ पे देखो भाई हम लोग का क्रैंक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया। वहाँ के जो बेरिंग्स है उसे हम लोग को पानी से ज़्यादा देर तक नहीं लगाना है। उसके बाद हम लोग आगे वाले हब पे आगे वाले हब पे भी भाई मैंने ज़्यादा सोप का इस्तेमाल नहीं किया, इसलिए अभी वहाँ पे डर्ट जमा है, हम लोग को उसे ड्राई क्लोथ से क्लीन करना है। और जो हमारा यहाँ पे ऊपर में भी जो बेरिंग है वहाँ पे भी हम लोग को ज़्यादा पानी नहीं गिराना है।
तो इसी तरीके से मैंने फैट बाइक को साफ़ किया। तो चलिए मैं आपसे अब कुछ बात करता हूँ। So guys this was in the video. अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट छोड़ दीजिएगा एक हमारे इस वीडियो पे, और एक लाइक भी कर दीजिएगा आज से। और काफ़ी सारे लोग भाई कमेंट करते हैं कि ये वाला वीडियो लाओ, वो वाला वीडियो लाओ। तो गाइस वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा ही टाइम लगता है मेरे को। लाइक अभी एग्ज़ाम चल रहे थे और अब बोर्ड्स आ रहे हैं, तो भाई उसके लिए थोड़ी सी पढ़ पढ़ाई करनी है और भाई बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, तो इसलिए आप वीडियो को लाइक किया करो। नहीं करते हो भाई ना तो मन नहीं करता, जब डीमोटिवेट हो जाता हूँ जब आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो और भाई वीडियो को ज़्यादा देर तक नहीं देखते हो। तो यही भाई एक लास्ट रिक्वेस्ट है कि भाई पूरा वीडियो देखा करो। एंड इस वीडियो में बस यही था। वीडियो अच्छा लगा तो वहीं लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और मिलते हैं वहाँ से अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।